आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, in this question हमें एक बुलियन एक्सप्रेशन गिवन है और हमें बताना है कि ये किस ऑप्शन के इक्वल है। ओके, गिवन बुलियन एक्सप्रेशन क्या है? P and P implies Q, and करना है Q implies R and whole implies with R is equal to. तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग इसको ट्रूथ टेबल से सॉल्व करते हैं। ओके, तो देखो ट्रूथ टेबल से इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे हम लोग तीन वेरिएबल कौन कौन से ले लेंगे, P, Q और R। ओके, तो देखो यहाँ पे हम लोग सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं इसको। तो हमने तीन वेरिएबल ले लिया, पहला वेरिएबल हमने ले लिया P, दूसरा वेरिएबल हमने ले लिया Q और तीसरा वेरिएबल हमने ले लिया R। अब इनको यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं, ये हो जाएगा, इसको मैंने ले लिया true false true false true false true और फॉल्स। Q को ले लेता हूँ मैं true true false false true true false false, और P को ले लेंगे हम true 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 then false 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 और फॉल्स। ओके, अब देखो हमें इक्वेशन में सबसे पहले क्या फाइंड करना है, सबसे पहले हमें फाइंड करना है P implies Q। तो यहाँ पे हम लोग फाइंड कर लेते हैं P implies Q को। अब P implies Q में आपको हमेशा याद रखना है कि implies वाली कंडीशन सिर्फ एक कंडीशन में फॉल्स देती है जब ट्रू फॉल्स की कंडीशन बने। ओके, तो अब मुझे P और Q का implies करना है, तो ट्रू का ट्रू implies ट्रू क्या होगा, ट्रू। सिर्फ ट्रू implies फॉल्स ही फॉल्स होगा। यहाँ पे ट्रू implies ट्रू भी क्या होगा, ट्रू। ट्रू implies फॉल्स क्या होगा, फॉल्स। ये सिर्फ एक ही ऐसी कंडीशन है जिसमें फॉल्स होगा। ट्रू implies फॉल्स क्या होगा, फॉल्स होगा। ठीक है, आगे देखते हैं फॉल्स implies ट्रू क्या देगा, ट्रू। फॉल्स implies ट्रू क्या देगा, ट्रू। फॉल्स implies फॉल्स क्या देगा, ट्रू। और फॉल्स implies फॉल्स भी क्या देगा, ट्रू। अब ये आ गया हमारा P implies Q। इसको हमें एंड करना है विद P, तो इसको यहाँ पे लिख लेते हैं हम P को हमें एंड करना है जो किससे, P implies Q से। ओके, तो देखो अब इसको एंड करते हैं हम लोग। तो एंड की कंडीशन क्या है कि अगर एक भी फॉल्स हुआ तो पूरा एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, तो अब मुझे किसको किसको इम्प्लाइज करना है, इसको और इसको इम्प्लाइज करना है। तो ये ट्रू तभी देगा जब दोनों ट्रू होंगे। तो देखो दोनों ट्रू हैं तो क्या जाएगा, ट्रू। यहाँ भी ट्रू ट्रू तो क्या हो जाएगा, ट्रू। ट्रू फॉल्स क्या देगा, फॉल्स। ट्रू फॉल्स क्या देगा, फॉल्स। फॉल्स ट्रू क्या देगा, फॉल्स देगा। फॉल्स ट्रू भी क्या देगा, फॉल्स देगा। ओके, देन फॉल्स ट्रू भी क्या देगा, फॉल्स देगा। एंड फॉल्स ट्रू भी क्या देगा, फॉल्स देगा। ओके, अब देखो हमने इतना पार्ट सॉल्व कर लिया। अब देखो हम इसको सॉल्व करते हैं। अब Q implies R, तो देखो Q implies R हमें अब फाइंड आउट करना है। तो फिर से implies की एक ही ऐसी कंडीशन है जिसमें वो वैल्यू क्या देगा, फॉल्स देगा। ओके, तो देखो यहाँ पे अब q implies r find करना है तो इसको इसको इम्प्लाइज करना है तो ट्रू इम्प्लाइज ट्रू क्या हो जाएगा? ट्रू ही रहेगा। ट्रू इम्प्लाइज फॉल्स क्या देगा? फॉल्स। ये एक ही कंडीशन इसमें फॉल्स देता है। False implies true true, then false implies false क्या हो जाएगा? ये भी हो जाएगा ट्रू। ट्रू इम्प्लाइज ट्रू भी क्या देगा? ट्रू। अब देखो यहाँ पे ट्रू इम्प्लाइज फॉल्स क्या देगा? फॉल्स देगा। एंड फॉल्स इम्प्लाइज ट्रू भी क्या देगा? ट्रू देगा। और फॉल्स इम्प्लाइज फॉल्स भी क्या देगा? ये भी ट्रू देगा। ओके, अब देखो हमें क्या करना है, अब हमें इन दोनों को एंड करना है। यहाँ पे ये वाला सिंबल है ना, हमने ये फाइंड कर लिया, ये फाइंड कर लिया, अब इसको एंड करते हैं। तो देखो हमें क्या करना है, इस पूरे को मैं इजीनेस के लिए इसको मैं ले लेता हूँ, पूरे को टी ले लेता हूँ और इस पूरे को मैं ले लेता हूँ कुछ जेड। तो यहाँ पे मुझे टी एंड जेड निकालना है। ओके, वरना ये पूरी एक्सप्रेशन मुझे यहाँ लिखनी पड़ती, उससे स्पेस जाता। तो मैंने इसको सिंप्लिसिटी के लिए इसको पूरे एक्सप्रेशन को इसको टी मान लिया और इसको जेड मान लिया। अब इन दोनों का क्या करना है, एंड। तो एंड की कंडीशन में हमें पता है कि एक भी फॉल्स होता है तो पूरी एक्सप्रेशन फॉल्स होती है। तो ट्रू ट्रू क्या हो जाएगा? ट्रू। ट्रू फॉल्स क्या हो जाएगा? फॉल्स। ओके, फॉल्स ट्रू भी क्या होगा? फॉल्स। फॉल्स ट्रू क्या होगा? अगेन फॉल्स होगा। फॉल्स ट्रू अगेन फॉल्स होगा। फॉल्स फॉल्स भी क्या होगा? फॉल्स होगा। फॉल्स ट्रू भी क्या होगा? फॉल्स होगा। एंड फॉल्स ट्रू क्या होगा? अगेन फॉल्स होगा। ओके, अब इसको हमें इम्प्लाइज करना है किससे? आर से इम्प्लाई करना है। इसका हमें इम्प्लाइज करना है आर से। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ टी एंड जेड जो हमने फाइंड आउट करा है, इसको हमने इम्प्लाइज करना है आर से। तो हमें पहले इसको ट्रू बोलेंगे फिर इसको फॉल्स बोलेंगे, मतलब पहले हम इसको बोलेंगे फिर इसको बोलेंगे। देखो ट्रू इम्प्लाइज ट्रू क्या होगा? आपका यहाँ पे वैल्यू देगा ट्रू। फॉल्स इम्प्लाइज फॉल्स क्या देगा? ट्रू देगा। फॉल्स इम्प्लाइज ट्रू तो ये भी ट्रू देगा। ट्रू इम्प्लाइज फॉल्स फॉल्स देता है, ठीक है। अब फॉल्स इम्प्लाइज फॉल्स ये भी क्या देगा? ये भी आपका ट्रू देगा। फॉल्स इम्प्लाइज ट्रू ये भी क्या देगा? आपका ट्रू देगा। Then again false implies false क्या देगा? ट्रू देगा। देन नेक्स्ट बढ़ते हैं, फॉल्स इम्प्लाइज ट्रू ये भी क्या देगा? ट्रू देगा। और फॉल्स इम्प्लाइज फॉल्स ये भी क्या देगा? ट्रू देगा। ओके, तो अब देखो यहाँ से हमारे इस पूरे एक्सप्रेशन जो आ रहा है ये किसके इक्वल आ रहा है? इसमें सभी क्या है? टी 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 है, मतलब ये क्या है? टोटोलॉजी। इसको क्या बोलते हैं हम? टोटोलॉजी। जब सभी की वैल्यू क्या हो? टी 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 हो तो उसको बोलते हैं टोटोलॉजी। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो गया? Option four is our right answer for this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।